मलेरिया एक संचारी रोग है जो कि एक जैसे बैक्टीरिया, वायरस और छोटे जो सूक्ष्म जीव होते हैं जो आँखों से नहीं दिखते हैं, वैसे एक जो है वर्ग होता है छोटे जीवों का जिसे प्रोटोजोआ वर्ग कहते हैं। प्रोटोजोआ वर्ग होता है जो कि अमीबा की तरह होता है और मलेरिया भी इसी प्रोटोजोआ की वजह से होता है जो कि मच्छरों से फैलता है और जब मच्छर मनुष्य को काटते हैं तो मनुष्य के शरीर में प्रोटोजोआ शरीर में प्रवेश करते हैं और वो ब्लड में प्रवेश करके तरह तरह की जो है सिम्टम जो है उत्पन्न करते हैं, जिसकी वजह से मलेरिया के लक्षण आते हैं। मलेरिया जो है एक तरह का बुखार होता है, जो है प्राइमरी इसमें जो है लक्षण होते हैं वो बुखार होता है। तो कुल मिलाकर ये सूक्ष्म जीवों के द्वारा प्रदत्त मच्छर द्वारा फैलाया गया एक संचारी रोग है। मलेरिया के संक्रमण में सबसे ज़्यादा जो मुख्य भूमिका होती है वो मच्छरों की होती है और मच्छरों में दो तरह के नर मच्छर और मादा मच्छर होते हैं। मादा मच्छर में एनाफिलीज वर्ग की जो मादा होती है उससे मलेरिया के जो प्रोटोजोआ होते हैं, पैरासाइट होते हैं, वो मनुष्य से संक्रमित होती हैं और जब मनुष्य संक्रमित मनुष्य को अगला जो है मादा जो एनाफिलीज मच्छर जो है काटता है और फिर वो दूसरे मनुष्य को काटता है तो उससे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमण फैलता है। मलेरिया इन्फेक्शन होने के, जैसा मैंने पहले ही बताया, एक प्रोटोजोआ जनित रोग है जो मच्छरों से फैलता है। मलेरिया का इन्फेक्शन होने पे लगभग सात से चौदह दिन में जो है मलेरिया के लक्षण शुरुआत होते हैं, जिसमें मुख्यतः बुखार होता है। लेकिन इसके तीन जो है तीन स्टेजेस होते हैं, जैसे कि कोल्ड स्टेज, हॉट स्टेज और स्वेटिंग स्टेज। तो शुरुआती दौर में जो लक्षण होता है, शुरू से आधे घंटे से लेकर एक घंटे तक जो है मरीज़ का शरीर, हाथ पैर थोड़े ठंडे हो जाते हैं, उसका पल्स रेट जो है बहुत कम हो जाता है और उसके बाद में उसका शरीर तो गर्म होता है लेकिन हाथ पैर ठंडे होने लगते हैं। दूसरा स्टेज आता है हॉट स्टेज। हॉट स्टेज के लक्षण में ये चार से छः घंटे का होता है, जिसमें तेज़ बुखार के साथ में उसके सर दर्द, बदन दर्द, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। उसके पश्चात फिर स्वेटिंग स्टेज आता है। स्वेटिंग स्टेज का मतलब बहुत ज़्यादा पसीना होना और पसीना होने के बाद फिर से टेम्परेचर चार से छः घंटे के बाद नॉर्मल सामान्य हो जाता है और मलेरिया से संक्रमित मनुष्य नॉर्मल फील करता है। उसके बाद उसका जो है बुखार चला जाता है और वो बिल्कुल सामान्य महसूस करने लगता है। और ये बार ये लक्षण बार बार दिन में कई बार उभर सकते हैं।
मलेरिया के परीक्षण के लिए दो तरह के टेस्ट होते हैं। एक तो ब्लड को लेकर के उसमें हम माइक्रोस्कोप लगा करके छोटे मलेरिया के पैरासाइट के अलग अलग स्टेजेस को देख सकते हैं, जिसमें दो तरह की स्लाइड बनाते हैं, थिक स्मीयर और थिन स्मीयर, पतली स्मीयर और मोटी स्मीयर। मोटी स्मीयर में मलेरिया के पैरासाइट डिफरेंट स्टेज जो है उसमें थिक स्मीयर में ज़्यादा आसानी से दिखते हैं, थिन स्मीयर में उतनी आसानी से दिखते नहीं हैं। इसलिए दोनों स्लाइड एक साथ बना करके दोनों का परीक्षण करना चाहिए। इसके पश्चात मलेरिया के कुछ ये चूँकि तरीका हर जगह उपलब्ध नहीं है, हर जगह जो है पैथोलॉजिस्ट नहीं है, तो नई तरीके जो है बनाए गए जिसमें किट टेस्ट होता है, इसमें रैपिड किट टेस्ट होता है। तो रैपिड किट टेस्ट दो तरह के होते हैं, या तो हम मलेरिया पैरासाइट के द्वारा उत्पन्न एंटीजन को देख सकते हैं और एंटीबॉडी को भी देख सकते हैं। एंटीजन का टेस्ट ज़्यादा आसान है और एंटीबॉडी टेस्ट में थोड़ी सी टेक्निकल जो है, थोड़ी सी स्किल की आवश्यकता होती है, लेकिन सबसे आसान होता है डिप स्टिक टेस्ट कहते हैं, जिसको हम पाँच मिनट के अंदर ही मलेरिया के जो है परीक्षण कर सकते हैं और बीमारी का पता लगा सकते हैं। मुख्य दो प्रजातियां जो मलेरिया की हैं, प्लाज्मोडियम जिसे कहते हैं मलेरिया के पैरासाइट को, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम और प्लाज्मोडियम वाइवेक्स। प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम बहुत ही ज़्यादा लीथल होता है और सेरेब्रल मलेरिया, ब्रेन मलेरिया और दूसरे कॉम्प्लिकेशन शारीरिक जो जटिलताएं उत्पन्न होती हैं, ये प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम इसके लिए जिम्मेदार होता है। इसके उपचार के लिए एंटी मलेरियल दवाएं होती हैं। एंटी मलेरियल दवाएं उम्र, शारीरिक दशा के आधार पे अलग-अलग होती हैं। मलेरिया के इलाज के लिए दो तरह से इलाज होता है, लक्षणों पर निर्भर करता है कि अगर मरीज को सामान्य बुखार कपकपी के साथ आ रहा है और मलेरिया पता हो गया, उसको बहुत तेज़ सर दर्द, उल्टी, पेट में दर्द, पीलिया ये सब नहीं हुआ है, तो उसका घर पर इलाज हो सकता है सामान्य दवाओं के द्वारा। क्लोरोक्विन की गोलियां, उनकी डोज निर्धारित होती है, 60 मिलीग्राम पर किलोग्राम वजन के हिसाब से मरीज़ को दी जाती है। डॉक्टरी सलाह पर ही ये दवाइयाँ लेना है। लेकिन हर स्थिति में घर पर मलेरिया का इलाज नहीं हो सकता है। कुछ परिस्थितियों में मरीज़ को अस्पताल में भर्ती कर कर ही इलाज करना चाहिए, क्योंकि शारीरिक जटिलताएं साथ में हो जाती हैं, जैसे कि पीलिया हो सकता है, मरीज़ बेहोश हो सकता है, लगातार उल्टी आ सकती है। तो ऐसी परिस्थिति में घर पर दवाओं से उपचार करने का प्रयास नहीं करना चाहिए। डॉक्टरी सलाह के पश्चात अस्पताल में भर्ती करके ही इलाज करना चाहिए, क्योंकि मलेरिया की दवाओं के साथ साथ और भी सपोर्टिव इलाज की ज़रूरत होती है।
जैसा कि हमने बताया कि मलेरिया के जीवाणु शरीर के बहुत सारे अंगों को, लाल रक्त कणिकाओं को, लीवर को, ब्रेन को, इन सबको प्रभावित करते हैं। लीवर के प्रभावित होने से मरीज की पाचन क्रिया बहुत ही शिथिल हो जाती है और पाचन क्रिया शिथिल होने के बाद मरीज सामान्य खाना नहीं पचा सकता है। तो ऐसे में जो डाइट प्लान हमें रखना चाहिए, सेमी डाइजेस्टेड फूड, मतलब अर्ध पका हुआ फूड, जो कि बहुत ही लिक्विड डाइट जिसे कहेंगे, पतला जो है खाना जो आसानी से पच सके, जिसमें शरीर को बहुत ज़्यादा जो है ऊर्जा न खर्च करनी पड़े, जैसे फ्रूट जूस है, दही है, दूध है और तरल पदार्थ खिचड़ी है। ये तरल पदार्थ जो आसानी से पच सकें, इसी डाइट का प्लान करना चाहिए। वो मरीज के वजन के आधार पर जो है दिन भर की कैलोरी निर्धारित होती है और थोड़े-थोड़े अंतराल पे मरीज को भोजन देते रहना चाहिए, क्योंकि एक साथ ज़्यादा खाना ना तो मरीज पचा सकता है, उसको थोड़े-थोड़े खाने की ज़रूरत होती है। ग्लूकोज़ की कमी बहुत ज़्यादा हो सकती है मलेरिया के इन्फेक्शन में, इसलिए समय-समय पे ग्लूकोज़ के पाउडर को घोल का घोल दे सकते हैं, नींबू पानी दे सकते हैं। ये सारी और तरल पदार्थ की मात्रा खाने में ज़्यादा से ज़्यादा रखना चाहिए। ब्रेन मलेरिया मलेरिया का ही एक विस्तृत रूप है, जिसमें जब लंबे समय तक जो है शरीर में इन्फेक्शन रहता है प्लाज्मोडियम का, सही समय पे दवाएं नहीं मिल पाती हैं। जनरली ये जो मलेरिया होता है प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम ग्रुप का मलेरिया इसके लिए जिम्मेदार होता है, जो कि दिमाग की कोशिकाओं को प्रभावित करता है। मरीज को बेहोशी के लक्षण हो सकते हैं, मरीज को तेज उल्टी, सर दर्द, आंखों के पीछे दर्द, ये सब होता है। और, और ब्रेन मलेरिया के मरीज का उपचार अस्पताल में हो सकता है, घर पर ऐसे मरीजों का उपचार करने का प्रयास न करें और इसके लिए डॉक्टरी सलाह लेकर के मरीज को भर्ती कर कर ही इलाज कराएं। दो तरह से हम मलेरिया का बचाव कर सकते हैं। पहला कि जो केसेस हैं, मलेरिया के केसेस हैं, उनका उपचार, और दूसरा होता है कि मच्छरों को, मच्छरों की संख्या नियंत्रित करना और मच्छरों का प्रभाव, मच्छर किसी को ना काटने पाएँ, क्योंकि मलेरिया के पैरासाइट की जो लाइफ होती है 10 से 12 दिन मच्छर के शरीर में होती है। अगर इस 10 से 12 के दिन में कोई संक्रमित मच्छर अपने जीवन काल समाप्त कर लेता है तो वो साइकिल ब्रेक हो जाती है और वो मलेरिया के पैरासाइट मनुष्य के शरीर में प्रवेश नहीं कर पाते हैं। इस तरह से ये साइकिल ब्रेक होता है। अब मलेरिया के जो, आ, की जो प्लाज्मोडियम है मच्छरों के शरीर में, तो पहली बात तो मच्छरों का नियंत्रण करना। मच्छरों का नियंत्रण दो तरह से हो सकता है, एक कम्युनिटी लेवल पे हो सकता है और एक जो घर, एक एक घर में एक एक व्यक्ति का जो है हो सकता है मच्छरों का रोकथाम। अब कम्युनिटी लेवल पे हो सकता है कि जो है बहुत सारी मात्रा में कीटनाशक दवाओं का छिड़काव किया जाए। बहुत पहले डीडीटी का छिड़काव होता था, लेकिन उसके दुष्प्रभाव को देखते हुए डीडीटी की जगह पे अब परमेथ्रिन का छिड़काव किया जाता है, जिससे मच्छरों की संख्या नियंत्रित होती है। व्यक्ति विशेष के जो है बचाव के लिए कई तरह के मेथड होते हैं। मॉस्किटो रिपेलेंट्स होते हैं जो कि धुआं के द्वारा मॉस्किटो को भगाया जा सकता है। दूसरा बैरियर मेथड होता है जिसमें मॉस्किटो नेट, मच्छरदानी जिसे कहते हैं, उसका प्रयोग कर सकते हैं। और मैन मेड रिजर्वायर को ख़त्म करना। मैन मेड रिजर्वायर क्या है? मच्छरों का जो प्रजनन है ये रुके हुए पानी में, जनरली पानी में होता है, तो घरों के आसपास पानी इकट्ठा न होने देना। जो मैन मेड रिजर्वायर हैं, सिंटैक्स बने हुए हैं, रेफ्रिजरेटर के जो है सिंटैक्स हैं, कूलर के जो है सिंटैक्स हैं, जहाँ पे मच्छरों की प्रजनन होता है, मच्छरों की संख्या बढ़ती है, उनको हटा करके मच्छरों का नियंत्रण कर सकते हैं। तालाबों में गैम्बूसिया नाम की मछली जो होती है मच्छरों के लार्वा को खाती है। गैम्बूसिया मछली को तालाबों में इनका पालन बढ़ा करके मच्छरों की संख्या को नियंत्रित किया जा सकता है।